कोरोना संकट की वज़े से भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ट बी सीज़न जल्द ही समाप्त करना पड़ा था और इसकी वज़े से ही IPL 2020 को अनिश्चित काल के लिए स्थेगिद करना पड़ा था बोर्ट को उमीध है कि स्थिती बेतर होने पर उसे जल्द ही मैचु की आविज़न की अनुमती मिल जाएगी लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि दोबारा क्रिकेट सुरू होने पर सैंस को क्रिकेट का ओबरडोस देखने को मिल सकता है इसपोर्ट स्थार के एक रिपोर्ट के मुदाबिक BCCIA की समय में टीम इंडिया की दो टीम उताने पर विचार कर रहा है जी हाँ दोस्तों रिपोर्ट के अनुसार ऐसा हो सकता है कि आप विराट कोहली को ऑस्टेलिया में टेस्ट टीम का नित्विति करते हुए देखें और अगले ही दिन के एल राहूर को इंग्लेंड में ODI और T20 की कपतानी करते हुए देखें रिपोर्ट के मोताबिक BCCI के एक अधिगारी ने स्पोर्ट स्टार से कहाया कि बाकी अन्य बोर्ड की तरह BCCI को भी अब तक काफी नुक्सान हुआ है और बोर्ड आगे बढ़ने के लिए एक बिसेस बिकल्प पर विचार कर रहा है हम मैंसे कोई नहीं जानता है कि खेल खास्तोर पर International Cricket कब सुरू होगा लेकिन अगर हमें अपने सभी हितोधारों को स्पोंसर से लेकर दर्शकुतक की सुरक्षय करनी है तो एक बिकल्प है दो टीम है चुनना और Testeridge और T20 एक साथ खेलना PCCI की कोर्सिस होगी की International Seasons की सुरूआज से पहले IPR 2020 का आयोजन करने की होगी माना जारा है कि ऐसा होने पर सभी फॉर्मेट के कप्तान बिराट कोहली निश्चित तोर पर टेस्टीम की कप्तानी करेंगे जबकि KL राहुल, ODII और T20 कप्तान के लिए सीर्स दावधार होंगे ऐसे में सिखर दवान भूनेशर कुमार, स्रेयस अयर, यजुवेन चहल, पुल्दी प्यादो जो की टेस्टीम का हिस्सा नहीं है वो रोहित पोहली और बोमार की गहर मौजुदगी में सिमित ओवरू में टीम को आवश्यक अनुवा बरदान करेंगे अगर BCCI एक साथ दो टीमें उतारता है तो वो ऐसा करने वारा दूसरा बोट बन जाएगा गौर्टलब है कि ऑस्टेला ने साल 2017 में दो इंचरनेशनल सिरीज एक साथ खेली थी उस समय इस्टेविस में भारत की टेस्टीम की नेच्टु कर रहे थे जबकि एरॉन फिर्स टीट्वेंटी टीम का नेच्टु कर रहे थे तो दोस्तों आपको BCCI का एक ही समय में दो टीमें उतारने का विचार कैसा लगा कमेंट में अपनी राय जरूर दे क्या यहो फैसला सफल होगा या असफल हमें कमेंट करके जरूर बताए अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो की थैंक्स फोर वाचिए